तो हेलो साथियों, कैसे मैं विकास एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने channel Vikash Sir Classes में। मेरे प्यारे बच्चों, कल हम सभी लोगों ने प्रश्नावली 2.1 को सॉल्व किया था और आज हम लोग बात करेंगे प्रश्नावली 2.2। तो मेरे प्यारे साथियों, कौन से फार्मूले इसमें लगने वाले हैं, फार्मूलों के साथ में सीखते चलेंगे और क्वेश्चन को भी सॉल्व करते चलेंगे, ठीक है भाई। तो आप लोग फटाफट पेन कॉपी उठाइए और फार्मूलों को भी भाई साथ में नोट करते चलिएगा, ठीक है। बिल्कुल फार्मूले आप साथ में नोट करते चलिएगा, कहाँ कौन से फार्मूले लग रहे हैं। तो मेरे प्यारे साथियों देखिएगा, आज की जो टॉपिक हमारी रहेगी मेरे प्यारे बच्चों, वो हमारा टॉपिक रहेगा प्रश्नावली दो दशमलव दो, ठीक है भाई। प्रश्नावली दो दशमलव दो की हम लोग आज बात करेंगे। तो बच्चों यहाँ देखिए, निम्नलिखित में से क्या करना है आपको, दिए गए जो क्वेश्चन है इनको प्रूफ करना है, यानी सिद्ध करना होगा। अब यहाँ क्वेश्चन नंबर एक में देखिएगा, three sine inverse x equal में sine inverse three x minus four x power तीन दिया है, ठीक है भाई। तो यहाँ आपको दिया है, करा इसे सिद्ध कीजिए, left hand side equal to right hand side. यहाँ जो x बिलोंग्स टू दिया है minus one, one by two से वन बाई टू, इनका एक लिमिट दिया है, इससे हम थोड़ा सा कोई यहाँ वो नहीं देखेंगे, ठीक है। तो भाई आपको चाहे ये लीजिए चाहे ये लेंगे तो ये पक्ष आना चाहिए, और ये आप right left right hand side लेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड आना चाहिए। तो बच्चों हमें राइट हैंड साइड लेने पर बहुत ज़्यादा सुविधा होगी, तो इसलिए हम लोग बात करेंगे राइट हैंड साइड से, राइट हैंड साइड से। तो मेरे प्यारे साथियों, राइट हैंड साइड से हमने लिया, तो यहाँ क्या दिया है, साइन इनवर्स दिया है थ्री एक्स और दिया है माइनस में फोर एक्स का पावर में दिया है थ्री, ठीक है। अब बच्चों आपको एक प्यारा सा काम करना है, यहाँ आप सभी को x के स्थान पर साइन थीटा रखनी है। तो आप मुझे बताइए, अगर x equal to sine theta रखेंगे तो मेरे प्यारे साथियों, अगर x बराबर साइन थीटा रखेंगे तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, साइन इधर जाएगा, साइन इधर जाएगा, यानी थीटा इक्वल टू आ जाएगा साइन इनवर्स एक्स। तो ये बात आप सभी को समझ में आना चाहिए, ठीक है भाई। तो सभी बच्चों को ये बात समझ में आनी चाहिए। अब देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, यहाँ आपका आ जाएगा भाई, क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा sine inverse, sine inverse, sine inverse. यहाँ देखिएगा, यहाँ हम लोग लिखेंगे ती, तीन दिया है तीन लिख देंगे इंटू में एक्स, और एक्स के स्थान पे आपको क्या रखना है, साइन थीटा, साइन थीटा। यहाँ माइनस है तो हम भी माइनस लगा देंगे, यहाँ फोर है तो फोर यहाँ लग गया, फिर यक्स क्यूब और यक्स का वैल्यू हमने क्या माना है, साइन थीटा, तो यहाँ आ जाएगा साइन क्यूब थीटा आ गया। मेरे प्यारे साथियों, आप सभी लोग ये बात याद रखना कि आप लोग याद रखिएगा, सभी बच्चे याद रखेंगे भाई, क्या कि sine, sine three theta इक्वल टू आपका हो जाएगा थ्री साइन थीटा माइनस में फोर साइन क्यूब थीटा। तो बच्चों ये चीज़ें आपको फार्मूले में पता होना चाहिए, ठीक है। तो फटाफट आप लोग इसे नोट करते चलिएगा, ये फार्मूला हर एक बच्चे को आना चाहिए। अब बच्चों देखिएगा, यहाँ आपका सिंपल सी बात है कि भाई क्या होने वाला है यहाँ, यहाँ आपका आ जाएगा साइन इनवर्स, और आप सभी जान रहे हैं कि ये जो है फार्मूला किसका बन गया, साइन थ्री थीटा का। तो आप सभी लोग जान रहे हैं साइन से साइन इनवर्स है ना, ये साइन इनवर्स दोनों चला जाएगा, साइन इनवर्स और साइन चला जाता है। कैसे चला जाता है, जैसे कहीं साइन इनवर्स है और हमने कहा साइन, ये दोनों चला जाएगा। कैसे, साइन इनवर्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन अपान साइन, और पहले से कौन सा विराजमान है भाई, साइन, तो साइन से साइन ये चला जाएगा कि नहीं, तो आप देख पा रहे हैं भाई ये कितना इजी वे में ये चला जाएगा, ठीक है। तो बच्चों ये बात समझ में आ गई। अब यहाँ आपका बचा केवल थ्री थीटा और यहाँ आ जाएगा थ्री इंटू थीटा, थीटा के स्थान पे, थीटा के स्थान पे आपने क्या रखा है, साइन इनवर्स एक्स, यानी आप देख रहे हैं जो ये आंसर आया हुआ है ये वाला आया है। तो लास्ट में आपको लिख देना है कि left hand side equal to right hand side, ठीक है भाई, left hand side equal to right hand side. तो कितना प्यारा सा एकदम तगड़ा क्वेश्चन था भाई, मजा आ गया, ठीक है। ऐसी इजी वे में लगाना है भाई, बिल्कुल एकदम आसानी से आप लोग को लगाना है और आराम से जो बेसिक फार्मूले हैं साथ में मैं बताते चल रहा हूँ, आप लोग नोट करते चलिएगा, मजा भी आता रहेगा, फार्मूला नोट भी होता रहेगा, प्रश्न भी आपको समझ में आता रहेगा, ठीक है। चलिए आगे की ओर चलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन मेरे प्यारे साथियों ये बताइए, ये तो आप लोग खुद बता देंगे भाई। तो यहाँ भी वही काम है कि एक लेफ्ट और एक राइट दिया है, तो लिख देंगे भाई फ्रॉम राइट हैंड साइड, यानी राइट हैंड साइड से। बच्चों राइट हैंड साइड में दिया है cos inverse four x power three minus में थ्री एक्स। अब हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ भी वही काम आपको करना है जो अभी पहले आप लोगों ने किया था। एक्स के स्थान पे आपको कॉस थीटा रखनी है और थीटा के स्थान पे आपका आ जाएगा कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है। तो सभी बच्चे इस बात को याद रखेंगे, ये दो वैल्यू आप सभी को रखना होगा और आप लोगों को ये दो वैल्यू रखना होगा, ठीक है भाई। तो याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, ये दो वैल्यू आपको रखना होगा, ठीक है भाई। तो ये दो वैल्यू आप सभी को रखने होंगे। अब यहाँ आप लोग ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्या भाई यहाँ इसे सॉल्व करेंगे इजी वे में, क्या आ जाएगा फटाफट बताइए। आ जाएगा cos inverse four into x cube, x के स्थान पर कॉस क्यूब थीटा, यहाँ माइनस है माइनस थ्री एक्स, एक्स के स्थान पे आपका वही आ जाएगा क्या, कॉस थीटा। तो मेरे प्यारे साथियों आप लोग जान गए यहाँ कि कॉस इनवर्स ये फार्मूला आपका बन जाएगा कॉस थ्री थीटा का, कॉस थ्री थीटा का फार्मूला बन गया। तो बच्चों आपको ये बातें समझ में आ गई। याद रखना कि cos three theta equal to क्या हो जाएगा भाई, four cos cube theta minus में थ्री कॉस थीटा। तो ये फार्मूले सभी बच्चों को भाई याद होने चाहिए। तो अब बड़े भैया देखिएगा सभी लोग, यहाँ से कास इनवर्स कास चला जाएगा, यहाँ आपका बचेगा थ्री थीटा और यहाँ आपका आ जाएगा थ्री इंटू थीटा। थीटा के स्थान पे आप लोगों ने कास इनवर्स एक्स, यानी ये आप देख पा रहे होंगे, ये आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा भाई, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, देखिए ये आ गया। तो लास्ट में आपको क्या लिखना है कि लेफ्ट हैंड साइड इक्वल में राइट हैंड साइड। तो प्यारा सा क्वेश्चन था भाई, बहुत ही सिंपल था। ये देख रहे हैं ना, ये एक दो लाइन का, हाँ दो लाइन का क्वेश्चन था भाई, दो लाइन का क्वेश्चन था। केवल फार्मूला आपको पता होना चाहिए, फार्मूला रखते जाइए, ऑटोमेटिक सॉल्व होता चलेगा। बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत बढ़िया प्यारा सा क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है भाई। ठीक है, निम्नलिखित में से फलनों का सरलतम रूप में लिखना है। ठीक है, जब तक ये टेन इनवर्स हट नहीं जाए तब तक हल करते रहिए, यही है सरलतम रूप। तो हम क्या करेंगे, यहाँ हम लोग एक प्यारा सा काम कर लेते हैं भाई। क्या कर लेंगे, लिखेंगे लेट। लेट का मतलब होता है माना। माना यक्स के स्थान पे आपको मैंने रख दिया टेन थीटा, तो यक्स बराबर टेन थीटा अगर रखते हैं तो थीटा बराबर क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स यक्स। बच्चों ये बात सभी स्टूडेंट को पता होनी चाहिए। ठीक है, चल यहाँ तक तो सभी बच्चे कर सकते हैं भाई। आइए फटाफट वैल्यू रख के चेक करते हैं। तो यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स और यहाँ आपका दिया है रूट में one plus x square, x के स्थान पर टेन स्क्वायर थीटा आ गया, बाहर में माइनस वन अपान में यक्स, यक्स के स्थान पर वही आपका आ जाएगा टेन थीटा। तो बच्चों आप सभी लोग बताइएगा टेन इनवर्स और ये आ जाएगा रूट में one plus tan square theta बराबर आपका आ जाएगा सेक स्क्वायर थीटा और माइनस में वन अपान में आ जाएगा आपका टेन थीटा। तो बच्चों आप ये कहेंगे कि सर ये फार्मूला, भाई ये तो सबसे सिंपल क्लास टेंथ का फार्मूला है, इतना तो आपको पता होना ही चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये इतना बन गया। अब हम लोग कैलकुलेट करते जाएंगे, बिल्कुल नर्वस नहीं होना है, लगाते चले जाइए, ऑटोमेटिक आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ आपका आ जाएगा भाई टेन इनवर्स देखिए यहाँ रूट है ना और सेक स्क्वायर थीटा है, तो अगर इस रूट से निकालेंगे तो स्क्वायर है तो एक बचेगा, यानी यहाँ आ जाएगा सेक थीटा आ गया और माइनस में आपका आ गया वन, अपान में यहाँ बचेगा टेन थीटा। तो मेरे प्यारे साथियों यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, ब्रैकेट लगा दिया जाए, सेक थीटा को तोड़ देंगे, one upon cos theta minus में वन अपान टेन थीटा को तोड़ दीजिए, साइन थीटा बटे का कॉस थीटा, ये ब्रैकेट बंद। तो बच्चों यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स ब्रैकेट में। अब आप सभी का इसका मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो वन माइनस कॉस थीटा अपान में क्या बचेगा, कॉस थीटा टोटल, ठीक है भाई, क्या बचेगा यहाँ, साइन थीटा बटे का कॉस थीटा। तो बच्चों ये प्यारा सा क्वेश्चन था, इसे ये कट गया, ठीक है। अब बताइए सभी साथी बताएंगे भाई अब सर क्या करें। अब यहाँ आपका बचेगा टेन इनवर्स ब्रैकेट में आपका वन माइनस कॉस थीटा अपान में क्या बचेगा भाई, साइन थीटा, ये कोष्टक बंद। तो बच्चों आप लोग को याद होना चाहिए, यहाँ मैं फार्मूला लिख दे रहा हूँ भाई, सभी बच्चे फार्मूले को याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए, और जानते भी होंगे आप लोग ये, चूंकि आप सब जानते हैं कि वन माइनस कॉस थीटा बराबर two sine square theta by two, ठीक है भाई, two sine square theta by two. और आप लोग ये भी जान के रखिएगा कि भाई अगर साइन थीटा का, हाँ साइन थीटा का एक फार्मूला होता है two sine theta by two into में कॉस थीटा बाई टू। तो बच्चों ये फार्मूला आप सभी स्टूडेंट को भाई याद होना चाहिए, ठीक है भाई, सभी बच्चों को ये फार्मूले याद होने चाहिए। आइए इसी पे रख देते हैं बाबू, जब इसी पे हम लोग इसे रख देंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा टेन इनवर्स आ जाएगा वन माइनस कॉस थीटा के स्थान पर two sine square theta by two upon में साइन थीटा, साइन थीटा का स्थान पर two sine theta by two into में कॉस थीटा बाई टू, और हमने इसे क्या कर दिया, बंद कर दिया। अब बच्चों यहाँ देखिए दो से दो जाएगा, एक टेन साइन से एक साइन गया, तो यहाँ आपके बीच में बचेगा टेन इनवर्स एक साइन एक कॉस, साइन बटा कॉस क्या हो जाएगा टेन में थीटा बाई टू। आप देख रहे हैं टेन से टेन की विदाई, तो यहाँ क्या बचा थीटा बाई टू। इसी थीटा बाई टू को one by two into theta लिख सकते हैं, इसी को लिख सकते हैं one by two into theta, और थीटा के स्थान पे आप टेन इनवर्स एक्स रख सकते हैं, टेन इनवर्स एक्स। तो बच्चों ये बिल्कुल आपका राइट आंसर होगा, हंड्रेड परसेंट आपका राइट आंसर होगा, ठीक है भाई। देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन था और कितने हम लोगों ने इजी मेथड में सॉल्व कर लिया, ठीक है बच्चों।
तो लगाने का तरीका और कुछ कॉन्सेप्ट होता है, सिंपल से करते चले जाइए, आपको आइडिया मिलता चले जाएगा कौन फार्मूला कहाँ लगाना है। और सवाल लगाने से फार्मूले याद होते हैं, जितने ज़्यादा क्वेश्चन करोगे, जितना ज़्यादा हल करोगे, उतने ज़्यादा फार्मूले की यूजेस होंगी और ऑटोमेटिक आपको सब याद आती चली जाएंगी। ठीक है भाई, जल्दी जल्दी करिए, नोट करिए, चलिए आगे। ठीक है, चलिए आगे की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चों, प्रश्न नंबर चार, एकदम तगड़ा क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन नंबर फोर एकदम तगड़ा क्वेश्चन है बच्चों। अब यहाँ करने के लिए बहुत सिंपल सी है, आप सब जानते हैं कि वन माइनस कॉस एक्स का फार्मूला होता है two sine square theta by two, और वन प्लस कॉस एक्स का फार्मूला होता है two cos square theta by two. तो देरी किस बात की, फटाफट लगाते हैं भाई। चलिए यहाँ दिया है आपका टेन इनवर्स, ठीक है भाई, और यहाँ रूट में दिया, ब्रैकेट लगाया हुआ है तो हम भी लगा देते, फिर रूट में दिया था वन माइनस कॉस एक्स, तो इनके स्थान पे आ जाएगा two sine square theta by theta by क्यों, यक्स बाई टू रखेंगे, चूंकि यहाँ यक्स है ना तो यक्स बाई टू, तो यहाँ भी यक्स है तो यक्स बाई टू, तो यहाँ भी आपका आ जाएगा एक्स बाई टू अपान में यहाँ आ जाएगा two cos square x by two, bracket बंद हो गया। तो बच्चों यहाँ दो से दो चला जाएगा और यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स ब्रैकेट में देखिए रूट में आपका साइन बटा कॉस, यहाँ आ जाएगा टेन स्क्वायर लगा तो हम भी स्क्वायर लगा देंगे, एक्स बाई टू आ गया। अब बच्चों आप सभी को क्या करना है, यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, ठीक है, ब्रैकेट में आप देखिएगा ये जो करड़ी से बाहर निकालेंगे स्क्वायर है ना तो एक बचेगा, यानी केवल टेन में एक्स बाई टू बचेगा, और ये टेन से टेन अगर गया तो आपका आंसर आ जाएगा एक्स बाई टू। बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों ये आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, सबसे सिंपल क्वेश्चन है और इसी मेथड से आप सभी को करना होगा। ठीक है भाई, एकदम इजी वे में करना है, इतना प्यारा सा क्वेश्चन था, फार्मूला रखिए, आंसर आपका आ गया। ठीक है, चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं बच्चों। प्रश्न नंबर पाँच, देखिए प्रश्न नंबर पाँच क्वेश्चन दिया है। अब आइडिया आप दिमाग में लाइए कि भाई टेन इनवर्स को हटाना है तो यहाँ तो कॉस और साइन दिया, अगर यहाँ टेन बन जाता तो मजा आ जाता, तो क्यों ना हम एक प्यारा सा काम कर दे, सब में कॉस से अंश और हर में भाग दे दे कॉस एक्स से, तो लिख देंगे कि अंश व हर में हर में कॉस एक्स से भाग देने पर, भाग देने पर। तो देखते हैं अब टेन बनेगा तो यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स ऐसे रहने दीजिए, ऐसे बड़ा सा बना दीजिए। कहाँ भाग देना था? अंश अंश में क्या है? कॉस एक्स, भाग दे दीजिए, माइनस। यहाँ भी डिवाइड कर दीजिए साइन एक्स में, किससे? कॉस एक्स से। अपान में यहाँ भी डिवाइड करते चलिएगा, कॉस एक्स में किससे? कॉस एक्स से। फिर क्या करेंगे? साइन एक्स में डिवाइड कर दीजिए किससे? कॉस एक्स से। ठीक है, यही तो मैंने बोला था आपको, और यही प्यारा सा काम करना था। तो बच्चों कॉस से कॉस जाएगा और आपका यहाँ बचेगा टेन इनवर्स, यहाँ आपका बचा वन माइनस साइन बटे का कॉस, सभी बच्चे जानते हैं कि टेन एक्स होगा। अपान में यहाँ भी आपका वन प्लस साइन बटा कॉस, यहाँ भी आपका आ जाएगा टेन एक्स। ये प्यारा सा काम आपको करना था और नहीं करना था तो मैंने पहले ही कर दिया। ठीक है भाई, यहाँ तक हो गया बच्चों। तो आपको ये काम करना है, यहाँ मैं आपसे पूछ रहा हूँ टेन इनवर्स, अब यहाँ देखिएगा जहाँ वन दिया है तो वन के स्थान पर ये किसका वैल्यू होता है? टेन पैंतालीस डिग्री का मान है। पैंतालीस मतलब टेन पाई बाई फोर का वैल्यू है एक। जहाँ एक है वहाँ हम लोग टेन पाई बाई फोर लिख सकते हैं क्योंकि टेन पैंतालीस मान एक होता है। माइनस में टेन एक्स, तो यहाँ भी हम लोग माइनस में लिख देंगे टेन एक्स। फिर अपान में यहाँ आ जाएगा वन, वन को रहने दीजिए, प्लस जहाँ टेन एक्स है वो तो रहेगा, लेकिन थोड़ा सा इसे फार्मूला बनाने के लिए tan pi by four into अब टेन एक्स को लिखते हैं ताकि थोड़ा फार्मूला बन जाए। देखो फार्मूला बन गया ये, इसलिए मैंने बनाया था क्योंकि टेन पैंतालीस मान एक होता है, गुणा करोगे तो आपका यही आएगा, लेकिन इसको हमने फार्मूला बना दिया। तो ये देखिएगा बच्चों फार्मूला बन जाएगा टेन इनवर्स, ठीक है, टेन ए माइनस बी का फार्मूला बन गया, पाई बाई फोर माइनस में एक्स, तो ये फार्मूला बन गया। तो बच्चों टेन से टेन जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा pi by four minus x, hundred percent मेरे प्यारे साथियों ये आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो कितना प्यारा सा, कितना बढ़िया, केवल तरीका आपको पता होना चाहिए और इसी तरीका का फॉलो करके क्वेश्चन को समझ सकते हैं। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आगे की ओर चला जाए भाई, आगे की ओर चला जाए। अब अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है भाई, छह नंबर प्रश्न, टेन इनवर्स दिया है भाई। ठीक है बच्चों, तो आपको प्यारा सा काम करना है, कोई दिक्कत नहीं, लगाया करो, गलतियां होंगी फिर सुधार होंगी। तो यक्स लेट मैंने मान लिया x equal to A sine theta रख के देखते हैं बच्चों। ठीक है, आइडिया कुछ नहीं है, केवल चेक करते हैं बाबू कि क्या ये सही है कि नहीं। तो हम क्या करते हैं यहाँ यहाँ मैंने यक्स के स्थान पर ए साइन थीटा रखा, ठीक है? ऐसे मनमानी लगा रहे हैं, देखो आता है कि नहीं, चेक करते हैं। तो अब ऐसे ही आपको अगर मैं कह दूं बाबू थीटा का वैल्यू बताओ तो, तो थीटा का वैल्यू निकालोगे तो पहले ये ए जाएगा, ए जाएगा, तो यहाँ आपका आ जाएगा थीटा की वैल्यू चाहिए आपको, किसकी वैल्यू चाहिए, थीटा का। तो जल्दबाजी नहीं करना, थीटा की वैल्यू चाहिए तो पहली बात तो साइन भी जाएगा, ए भी जाएगा, तो साइन जब जाएगा तो ये साइन इनवर्स बना देगा और ये आपका आ जाएगा एक्स अपान ए। ये बातें आप लोग याद रखना, ठीक है बाबू। अगर ये बातें आपको पता है तो सिंपल से सिंपल सी बात है कि आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है भाई। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। चलिए फिर से देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ आपका ये सभी बच्चों को अब आइए रख के चेक कर लेते हैं भाई। रखिए, दिया है टेन इनवर्स, यक्स के स्थान पे हम लोग क्या रख रहे हैं भाई, ए साइन थीटा अपान में रूट में a square minus x square, तो यक्स के स्थान पर रखना है साइन, चूंकि स्क्वायर है तो ये भी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों ये हमने कर दिया प्यारा सा। अब यहाँ तक करने के बाद कुछ आइडिया मिला, अभी नहीं तो अभी लगाते रहेंगे। तो यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, यहाँ ब्रैकेट में आपका बच जाएगा ए साइन थीटा, ठीक है भाई, अपान रूट में यहाँ देखो ए स्क्वायर यहाँ भी यहाँ भी है, तो ए स्क्वायर को हम लोग कॉमन ले लेते हैं, तो वन माइनस आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। कुछ आइडिया मिला नहीं मिला, और आगे सॉल्व करते चलो। तो टेन इनवर्स ऊपर आ जाएगा ए साइन थीटा अपान में, ठीक है, देखो ये ए स्क्वायर है, जब इसे करणी से बाहर आएगा तो ए बचेगा और रूट में आपका बचेगा one minus sine square theta. मेरे प्यारे बच्चों ए से ए की विदाई, कुछ आइडिया मिला? अभी भी आप अगर कह रहे हो कि नहीं मिला, थोड़ा एक स्टेप और लगाओ। तो यहाँ आपका आ जाएगा साइन थीटा अपान रूट में one minus sine square theta equal में होगा कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो बच्चों अगर अब मैं पूछूं कि कोई आपके पास आइडिया मिला अब, तो आप कहोगे नहीं, तो एक स्टेप और सॉल्व करो। टेन इनवर्स यहाँ ब्रैकेट में ऊपर बचेगा साइन थीटा अपान, जब इसे रूट से बाहर निकालेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा है तो केवल कॉस थीटा बच जाएगा, यानी यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स साइन बटा कॉस, यानी आ जाएगा टेन थीटा। तो बच्चों टेन से टेन जाएगा, यहाँ आपका बचा थीटा, और थीटा की वैल्यू आपने लोगों ने क्या मान के रखा है, sine inverse x upon a. ठीक है बच्चों, तो बिल्कुल आप लोग बिल्कुल आप लोग ये समझिएगा कि बिल्कुल ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, ये बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, फटाफट नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे चला जाए भाई, छः क्वेश्चन हो गए भाई। चलिए बहुत बढ़िया, प्यारा क्वेश्चन है भाई, कुछ हार्ड नहीं है, केवल माइंड आप सभी को पता होना चाहिए। तो बच्चों आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देख लेते हैं भाई, इसमें क्या करा है। यहाँ भी वही काम करना है, लेट, ठीक है, लेट यहाँ हम x equal to A tan theta रख के देखते हैं भाई, ए टेन थीटा। तो बच्चों x equal to A tan theta रखेंगे, फिर वही कहानी बचता है कि भाई थीटा की वैल्यू क्या होगी। तो थीटा की वैल्यू जब यहाँ निकालेंगे तो ये tan inverse x upon A हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये तो मैं पहले बताया था आपको, इजी वे में कर लेना है। ठीक है भाई, कहाँ कर लेना है, इजी वे में कर लेना है बच्चों, ये देखिए। ठीक है, चलिए अब क्या करेंगे, तो वैल्यू रख के चेक करते हैं भाई। तो यहाँ आपका आ जाएगा tan inverse three A square into x, तो यक्स के स्थान पर आपको A tan theta minus x cube, x cube का मतलब ए क्यूब, यहाँ आ जाएगा टेन क्यूब थीटा, अपान में यहाँ ए क्यूब है तो मैं भी ए क्यूब लिख दिया, minus three A into x square, तो यक्स के स्थान पर A square into tan square आपका हो जाएगा थीटा। तो बच्चों यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, ठीक है भाई, टेन इनवर्स आ गया। आप अगर इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर देंगे तो थ्री ए का पावर तीन आ जाएगा और यहाँ बच जाएगा टेन थीटा, माइनस में आपका आ जाएगा ए क्यूब आ जाएगा टेन क्यूब थीटा। तो मेरे प्यारे साथियों यहाँ आपका यहाँ आ जाएगा ए क्यूब माइनस में थ्री, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर देंगे तो ए क्यूब हो जाएगा और यहाँ बच जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, और इसे भी हम लोग क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। ठीक है, अब भाई यहाँ तक तो हो गया। अब यहाँ तक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ आपका आ जाएगा बच्चों टेन इनवर्स, ये बड़ा वाला ब्रैकेट है तो हम भी लगा देते हैं। यहाँ देखिए ए क्यूब यहाँ भी है, ए क्यूब यहाँ भी है, तो ए क्यूब को क्यों ना कॉमन ले लिया जाए, तो यहाँ आपका क्या बच जाएगा थ्री टेन थीटा और माइनस में केवल बचेगा आपका टेन क्यूब थीटा अपान में यही कहानी नीचे भी है, ए क्यूब यहाँ भी है यहाँ भी है, कॉमन ले लीजिए तो वन माइनस आपका बच जाएगा थ्री टेन स्क्वायर थीटा। तो बच्चों आप देख पा रहे होंगे ये बड़ा वाला ब्रैकेट बंद, ए क्यूब से ए क्यूब की विदाई, यानी आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, और ये जो फार्मूला बन गया ये आपका टेन थ्री थीटा का फार्मूला बन जाएगा, और ये टेन से टेन की विदाई यानी आ गया थ्री थीटा, यानी थ्री इंटू थीटा, थीटा के स्थान पे आप लोगों ने मान के रखा है tan inverse x upon a. तो बिल्कुल मेरे प्यारे बच्चों ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर, ठीक है, क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था और बहुत प्यारा क्वेश्चन था, ठीक है भाई, ठीक है भाई। चलिए आठवां क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बाबू। आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ देखिए बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, आप लोग कहोगे सर बहुत ही सिंपल क्वेश्चन रहा है, तो इसे करने का एक ही तरीका है। सबसे पहले टेन इनवर्स बना लेते हैं हम भी। यहाँ क्या दिया था, दो कॉस ब्रैकेट में टू इंटू में, अगर मैं आपसे बच्चों पूछूं कि साइन इनवर्स एक बटे का दो का मान, तो आप कहोगे सर पाई बाई सिक्स होगा, यही ना। जब आपने दो दशमलव एक में पढ़ा था तो क्या बताया था कि सर इसकी वैल्यू क्या हो जाएगा, पाई बाई सिक्स है। इसमें भी बॉडमास रूल, पहले सबसे अंदर वाला ब्रैकेट हल करेंगे। तो यहाँ देखिए दो तिहाई छः, तो बच्चों यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, यहाँ दो कॉस केवल बचेगा पाई बाई थ्री, ठीक है भाई। तो यहाँ आपका आ जाएगा टेन इनवर्स दो गुणे कॉस, ठीक है, साठ डिग्री का वैल्यू एक बटे का दो होता है, कितना होता है, एक बटे का दो, तो दो से दो की क्या हो गई विदाई। तो बच्चों यहाँ आपका आ जाएगा tan inverse tan inverse tan inverse, केवल क्या बचा, एक बचा, तो आप लोग इसे लिख सकते हैं टेन इनवर्स, ये एक किसके बराबर है, टेन पाई बाई फोर के बराबर है। तो टेन से टेन की विदाई, यानी ये जो आंसर आपका आएगा वो पाई बाई फोर आएगा। तो बच्चों बिल्कुल आपका ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। हाँ क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बहुत प्यारा सा क्वेश्चन था और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है बच्चों। तो फटाफट इसे नोट कर लीजिएगा। चलिए बहुत बढ़िया, आइए नौ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ, बच्चों प्रश्न नंबर नौ में आपको यहाँ भी वही काम करना है। लेट यक्स के स्थान पर हमने टेन थीटा मान लिया, तो थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स, ठीक है बच्चों। तो इसे हमने मान लिया, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, होनी भी नहीं चाहिए। बच्चों यहाँ आपको y के स्थान पर आपको टेन फाई मान लेना चाहिए, और फाई की जब वैल्यू आप लोग निकालेंगे तो ये आपका आ जाएगा टेन इनवर्स में y। प्यारा सा काम करना है भाई, और इसे भी आपको मान के तैयार कर लेना है। ये देखिए हमारा रेडी हो गया।
ठीक है। अब यहाँ तक करने के बाद पहला फटाफट वैल्यू रख देते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। यहाँ आपका आ जाएगा टेन वन बाई टू, यहाँ आ जाएगा साइन इनवर्स दो एक्स, एक्स के स्थान पर आ जाएगा टेन थीटा अपान में one plus tan square theta हो गया भाई। प्लस लगाइए, यहाँ दिया है आपका cos inverse one minus y square, y square मतलब टेन स्क्वायर आपका आ जाएगा फाइव अपान में वन प्लस टेन स्क्वायर, यहाँ भी आपका क्या आ जाएगा फाइव आ गया भाई। चलिए अब बच्चों यहाँ आपका आ जाएगा टेन वन बाई टू, यहाँ आपका बच जाएगा साइन इनवर्स और ये फार्मूला बन जाएगा साइन टू थीटा का प्लस कॉस इनवर्स, इसका फार्मूला बन जाएगा कॉस टू फाई का। ठीक है भाई, ये देखिए साइन से साइन, कॉस से कॉस गया ना भाई, कितना बचेगा बच्चों टेन एक बटे का दो, यहाँ बचेगा टू थीटा प्लस में टू फाई बचा। अब बच्चों एक प्यारा सा काम करना है, ठीक है, दो यहाँ भी है और दो यहाँ भी है, कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ आ जाएगा tan one by two into जब दो कॉमन ले लेंगे तो यहाँ आपका बचेगा एक थीटा और एक बचेगा फाइव। तो बच्चों यहाँ दो से दो जाएगा तो यहाँ आपका आ जाएगा टेन और यहाँ बचा थीटा, तो थीटा के स्थान पे आपको क्या रखना था tan inverse x plus phi, तो फाई के स्थान पे आपको क्या लिखना था टेन इनवर्स वाई। ठीक है बच्चों, ऐसे लिख दिया हमने। अब आप चूंकि सभी बच्चों को भाई फार्मूला तो याद होना चाहिए और यहाँ नहीं जानते तो जान लीजिएगा कि बच्चों tan inverse x plus tan inverse y equal to tan inverse, ठीक है, टेन इनवर्स, ठीक है, tan inverse x plus tan inverse y equal to ना tan inverse x plus y upon one minus x y होता है। तो बच्चों ये फार्मूला सभी स्टूडेंट को एकदम अच्छे से याद होना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ हमने इसको नोट कर लिया भाई। तो अब आपका क्या आ जाएगा, तो बच्चों यहाँ आपका आ जाएगा टेन और यहाँ जो फार्मूला बनी देखिए tan inverse x plus tan inverse y, इसके स्थान पे आप लिख सकते हैं टेन इनवर्स, ठीक है भाई, क्या लिख देंगे टेन इनवर्स, टेन इनवर्स क्या लिख देंगे x plus y upon one minus x y. तो बच्चों यहाँ टेन इनवर्स से टेन गया, यानी जो आंसर आएगा वो x plus y upon one minus x y. बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों ये हंड्रेड परसेंट आपका राइट आंसर होगा। ठीक है भाई, हंड्रेड परसेंट आपका क्या होगा राइट आंसर। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको ये अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेकंड पार्ट लेकर, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।